नमस्कार, Think Tank देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ प्रेरणा शर्मा। दोस्तों, पहले तो हमारे देश के नेता फ्री की रेवड़ी कल्चर को बढ़ावा देते हैं। अपनी सरकार बनाने के लिए पचास पचास हजार करोड़ की फ्री की रेवड़ी की योजनाएं लाते हैं और जब खुद के अंदर इतना दम नहीं रहता कि उन योजनाओं को पूरा कर सके तो सरकार के आगे हाथ गिड़गिड़ाते हैं और जब सरकार मना कर देती है तो देश के प्रधानमंत्री को नीच कहकर पुकारते हैं, देश के प्रधानमंत्री को गाली देते हैं। दोस्तों, हमारे देश की एक बहुत पुरानी पार्टी है Congress पार्टी, जिसका इतिहास रहा है जो जब भी फ्रस्ट्रेट होती है, फ्रस्ट्रेशन में नरेंद्र Modi जी को ऐसी बातें बोलती है जो उसी पर उल्टी पड़ जाती है। आज इसी कड़ी में कर्नाटक के सीएम सिद्धारमैया के एक बयान के बारे में चर्चा करेंगे, जिस बयान के बाद अब सिद्धारमैया को बुरी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। और जैसे ही पता लगा कि अब तो ट्रिगर हमारी तरफ हो गया है, तो सरकार ने अपना पूरा रुख बदल लिया और अब तो केवल यही बात कह रही है कि हमारे कहने का ये मतलब नहीं था, हमारे कहने का वो मतलब नहीं था। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को अंत तक जरूर देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। दोस्तों, Congress पार्टी का इतिहास रहा है, वो जब भी फ्रस्ट्रेट हो जाती है तो देश के प्रधानमंत्री पर अपना गुस्सा निकालती है। हमने पहले भी देखा किस तरीके से अडानी के मुद्दे पर नरेंद्र Modi को घेरा गया Congress पार्टी के द्वारा, और जब ये मुद्दा काम नहीं कर पाया, लोगों को इन्फ्लुएंस नहीं कर पाया, तो पवन खेड़ा ने अडानी के मुद्दे की आड़ में प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जी के पिताश्री पर भयंकर टिप्पणी करी, जिसके बाद पवन खेड़ा को एयरपोर्ट से घसीटते हुए जेल जाना पड़ा। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने जमानत की शील्ड उनके आसपास बिछा दी और उन्हें रिहा कर दिया, लेकिन जो उनका हाल हुआ वो हम सभी ने देखा। और बाद में पवन खेड़ा अपने बयान से पलट रहे थे कि हमने ऐसा नहीं बोला, हमने वैसा नहीं बोला। ठीक ऐसा ही कुछ अब कर्नाटक में हो रहा है। दोस्तों, कर्नाटक के चुनाव Congress पार्टी जीत गई है और Rahul Gandhi के इशारे पर जिस तरीके से पचास हजार करोड़ की पांच फ्री की रेवड़ी की जो नीतियां लाई गई अपने चुनाव घोषणा पत्र में, वो हम सभी ने देखा। और जनता ने ये ना देखते हुए कि जिस सरकार पे ऑलरेडी पांच दशमलव तीन पांच लाख करोड़ का कर्जा है, वो सरकार पचास हजार करोड़ की नई नीतियां कहां से लाएगी, वो भी आपके लिए फ्री। तो जनता ने ये नहीं सोचा कि यदि इस सरकार को हम लाते हैं तो पांच दशमलव तीन पांच लाख करोड़ के हिसाब से प्रत्येक व्यक्ति पर दो लाख रुपए का कर्जा होता है। जितने भी लोग चुनाव में वोट देते हैं, सभी वोटर्स पे, प्रत्येक वोटर पे दो दो लाख का कर्जा हो जाता है ऑटोमेटिकली। लेकिन जनता ने उस कर्जे को भाव नहीं दिया। जनता ने फ्री बस यात्रा को चुना, पांच पांच किलो गेहूं को चुना, तीन हजार रुपए महिलाओं के खाते में चुना। बेरोजगारों ने दो लाख कर्जे को नजरअंदाज करते हुए अपने लिए फ्री की पैकेट योजना को चुना।
लेकिन अब ऐसे में 200 यूनिट फ्री बिजली देने के चक्कर में अब कर्नाटक की सरकार फंसती जा रही है। फिर उसने केंद्र सरकार के आगे हाथ फैलाया। दोस्तों, आपको बता दें, सिद्धारमैया ने एफसीआई से प्रार्थना करी कि वह उन्हें सरकारी रेट पर सब्सिडाइज्ड तरीके से गेहूं और चावल दे, तो एफसीआई ने साफ मना कर दिया और कहा कि ये योजना आपकी लाई हुई है, आपकी बनाई हुई है, तो आप अपने तरीके से बाजारी रेट पर गेहूं चावल खरीदें और जनता में वितरण करें, क्योंकि ये आपकी योजना है। तो इसीलिए सिद्धारमैया ने अपने एक बयान में कहा कि ये नीच सरकार है, नीच लोग हैं, इनसे कोई उम्मीद नहीं की जा सकती। तो अब ऐसे में सरकार नरेंद्र Modi जी की है, योजना बनाने वाले भी वही हैं, योजना लागू करने वाले भी यही हैं, देश के प्रधान सेवक भी वही हैं। तो अब ऐसे में इस नीचता भरे बयान को जोड़ के देखा जा रहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi की तरफ से, क्योंकि नरेंद्र Modi जी एक गरीब घर से आते हैं, निचले तबके से आते हैं। तो ऐसे में ये बयान देना उनके फॉलोअर्स को और BJP को बुरी तरीके से आहत कर रहा है। और अब सिद्धारमैया को लेकर तमाम तरीके की बयानबाजी शुरू हो गई है। तमाम Congress पार्टी के, तमाम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ये अपील कर रहे हैं कि सिद्धारमैया के खिलाफ तगड़ा एक्शन होना चाहिए। दोस्तों, हमने अरविंद केजरीवाल के बारे में भी यही देखा, फ्री की रेवड़ी कल्चर को बढ़ावा दिया। जितनी तेजी से राजनीति में आगे बढ़े तो उतनी तेजी से ही नीचे पटक भी उन्होंने खा ली है। अब कितने भयंकर मुद्दों में वह फंसते जा रहे हैं। जब ये सरकारें फ्री की रेवड़ी की योजनाएं लाती हैं तो इन्हें सोचना चाहिए कि इन योजनाओं को हम कहाँ से पूरा करेंगे, लेकिन ये केंद्र सरकार के ऊपर ठीकरा फोड़ती हैं। और अब जब प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जैसे लोग सत्ता में बैठे हैं तो ऐसे लोगों का यही होना चाहिए। सिद्धारमैया सरकार ने जब आखिरी बार मुलाकात करी पीएम Modi से तो उनसे गुजारिश करी कि उन्हें 2 पॉइंट कुछ लाख करोड़ का कर्जा दिया जाए। हालांकि इस साल इस सरकार के बजट को भी बढ़ा दिया गया, तब भी इस सरकार की पूर्ति नहीं हो पा रही है। तो अब ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जी ने फैसला किया है कि सब्सिडाइज्ड अमाउंट पर ना ही इन्हें कर्जा मिलेगा और ना ही इस अमाउंट पर इन्हें गेहूं या चावल मिलेंगे। जो भी इन्हें योजना बनाई है इन्हें खुद ही पूरी करनी होगी। तो अब ऐसे में बयान तो नरेंद्र Modi जी के खिलाफ दे दिया है कि वह नीच है, नीच लोग हैं, नीच कार्य करते हैं, लेकिन अब Congress पार्टी की खटियां खड़ी हो रही हैं, क्योंकि Congress पार्टी का इतिहास रहा है जब जब Congress पार्टी ने अपनी फ्रस्ट्रेशन को निकालने के लिए, वो कहावत तो आप सभी ने सुनी होगी कि खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, तो जब जब अपनी फ्रस्ट्रेशन को निकालने के लिए Congress पार्टी ने इस तरीके के बयान दिए हैं तब तब उन्हें माफी मांगनी पड़ी है। इसका बड़ा उदाहरण हम आपको देते हैं, पवन खेड़ा का उदाहरण हमने आपको दिया है। इसी के साथ साथ अरविंद केजरीवाल की यदि बात करें तो हम सभी को याद है किस तरीके से अपने हाथ में फाइल लेकर घूमते थे लोगों के भ्रष्टाचार की, लेकिन जब बात अपने ऊपर आई तो लोगों को माफी मांगते हुए अरविंद केजरीवाल दिखाई दिए। जिनके घरों के बाहर पर्चे चिपकाते थे भ्रष्टाचार का, उन्हीं लोगों से ट्वीट कर कर या फिर कोर्ट में माफी मांगते हुए दिखाई दिए और आज उन्हीं के साथ गठबंधन की सरकार में बैठे।
तो ये राजनीति है, यहाँ किसी से इतनी भी दुश्मनी नहीं करनी चाहिए कि कल को दोस्ती करने में मुश्किल हो। लेकिन अब देखना होगा Congress पार्टी अपने इस बयान को वापस लेती है या नहीं लेती है। हालांकि फिलहाल Congress पार्टी कह रही है कि हमारा मतलब वो नहीं था, हम तो सरकार को कह रहे थे, ना कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जी को कह रहे थे। इस खबर पे आप अपनी क्या राय रखते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। रिपोर्ट अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल Think Tank को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। नमस्कार।